एक नाग पत्थर के नीचे दबा हुआ था, नाग मदद को आवाजे दे रहे था, उसकी आवाज सुनकर एक बाग उसके पास आता है, बाग बहुत जालिम था, बाग नाग को मार कर खा गया, कुछ देर बाद नाग को ढून रहते हुए, नागिन वहाँ आ गई, वहाँ जहरे में पता नहीं था, कई दिन की खोज के बाद नागिन को बाग मिल गया, वह पानी पी रहा था, नागिन बहुत गुसे में थी, नागिन अपने जिस्म का सारा जहर बाग के जिस्म में उतार दिया, जिसके बाद तडप तडप कर बाग की मौत हो गई